सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome back to our YouTube channel JK jobs info. Guys, आज हम आपके लिए एक गुड न्यूज़ लेके आए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो नोटिफिकेशन है ये रिलीज़ किया है यहाँ पे, जस्ट ए मिनट, यहाँ पे आप देख सकते हो government railway police headquarter UT Jammu and Kashmir Srinagar की तरफ से। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे नोटिफिकेशन में आपको बताया हुआ है कि एंगेजमेंट ऑफ एस पी ओज़ यहाँ पे एंगेज किए जा रहे हैं रेलवे पुलिस कश्मीर में, ठीक है। यहाँ पे आपको मैं बताता चलूँ इसके बारे में, आपको ये बताऊँ कि ये जो फॉर्म लगेंगे ये है ऑफलाइन। पहली तो चीज़ आपको ये पता होनी चाहिए कि ऑफलाइन आपको इसके लिए अप्लाई करना है। और क्वालिफिकेशन की बात करें यहाँ पे तो मैट्रिक पास होना चाहिए कम से कम। उसके बाद हायर क्वालिफिकेशन अगर होती है आपकी तो आपको अकॉर्डिंग टू क्वालिफिकेशन आपको पॉइंट्स भी मिलेंगे। एज की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो एज यहाँ पे बताई हुई अठारह से अट्ठाईस के बीच में। तो फिजिकल स्टैंडर्ड मेल के लिए पाँच फुट छः इंच और यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट के लिए फाइव फीट टू इंचज़ यहाँ पे बताया है। और चेस्ट की भी यहाँ पे दी है थर्टी टू इंचज़ अनएक्सपेक्ट अनएक्सपेंडेड और यहाँ पे बताया हुआ है कितना होना चाहिए आपको। उसके बाद फिजिकल एंड्रेंस टेस्ट जो होगा, पीटी जो इसका होगा सोलह सौ मीटर यहाँ पे छः मिनट और पंद्रह सेकंड में मेल के लिए। उसके बाद हज़ार मीटर यहाँ पे छः मिनट और पंद्रह सेकंड फीमेल के लिए बताया हुआ है। पुशअप यहाँ पे ट्वेंटी बताए हुए हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये जो क्राइटेरिया बताया है, अगर जिसकी क्वालिफिकेशन मैट्रिक पास होती है टेन मार्क्स उसको मिलेंगे। उसके बाद टेन प्लस टू वाले को ट्वेल्व मार्क्स एडिशन मिलेंगे। उसके बाद ग्रेजुएशन वाले को जो है यहाँ पे फिफ्टीन मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हाइट वगैरह जो मैंने आपको बता दिया, हाइट के अकॉर्डिंग भी यहाँ पे मैं आपको बता दूँ मार्क्स मिलने वाले हैं। तो गाइज गाइज जिनकी हाइट ज़्यादा है उनको एडिशनल मार्क्स मिलेंगे। पाँच फीट आठ इंच से जिनकी नीचे है उनकी उनको टेन मार्क्स मिलेंगे और five feet and eight inches से अबो मार्क्स जिन हाइट जिनकी है उनको ग्यारह मार्क्स मिलने वाले हैं। उसी तरह से फीमेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे जिनकी हाइट फाइव फीट फोर इंचज़ से बिलो है उनको ten marks and five feet four inches से अबो जिनकी है उनको अलेवन मार्क्स यहाँ पे मिलने वाले हैं। यहाँ पे और इन्होंने बताया कि for every additional inch one marks will be added subject to maximum of fifteen marks. Five feet eight inch से अबो जिसकी हाइट होगी उसको वन मार्क्स एक इंच वन इंच जो है एक इंच के हिसाब से एक्स्ट्रा मार्क्स यहाँ पे मिलने वाला है। उसी तरह से यहाँ पे आपको बताता चलूँ डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगने वाले हैं। Matric certificate, educational certificate, domicile और पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ। और यहाँ पे एड्रेस इन्होंने बताया है कि आपको कहाँ कहाँ पे आपको जो है फॉर्म सबमिट करना है, ठीक है। तो ये रहा इनका एड्रेस, यहाँ पे आपको जो है पहुँचाने हैं अपने फॉर्म फिल करके। उसके बाद अगर आपको कोई कांटेक्ट करना है, जम्मू से बिलोंग करते हैं तो आप इन नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद कश्मीर के लिए भी यहाँ पे नंबर दे रखे हैं। और ये रहा आपका ऑफलाइन फॉर्म, ठीक है। इस फॉर्मेट को जो है आपने प्रिंट करना है और उसके बाद आपको जो है इसको सबमिट करना है, ठीक है गाइस। तो ये थी अपडेट। वीडियो अगर अच्छी लगी दोस्तों लाइक करो और चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना, ताकि हम कोई भी अपडेट हो आप तक ज़रूर पहुंचा सकें। मिलते हैं नए वीडियो में, till then bye bye, take care, एक नई अपडेट के साथ।